नमस्कार दोस्तों, हमारे youtube चैनल JCD education में आपका स्वागत है दोस्तों। तो एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर के आ गया हूं कक्षा ग्यारहवीं के लिए दोस्तों। कक्षा ग्यारहवीं वाले जो फिजिक्स के बच्चे हैं तो उनके लिए एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर के आ गया हूं जो कई बार आ चुका है दोस्तों। इस बार भी वार्षिक पेपर में आपके आने की संभावनाएं हैं, तो इसको आप अच्छे से तैयार कर लीजिए। हमारा क्वेश्चन है कि अदिश राशि तथा सदिश राशियों में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो यह क्वेश्चन कई बार आ चुका है दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि कई बार आ चुका है, इसको आप अच्छे से तैयार कर लीजिए और यह सही विकल्प वगैरह में भी पूछ सकता है, इनके अंतर्गत इसको अच्छे से आप ध्यान से पढ़ लीजिए। ठीक दोस्तों, तो मैं आपको समझाते जाता हूं, आप इनको तैयार करते जाइए, अपना नोट्स मतलब कॉपी पेन निकाल लीजिए और इनको जल्दी से लिखते जाइए या कि स्क्रीनशॉट करते जाइएगा। ठीक, लास्ट तक वीडियो के बने रहिए क्योंकि सभी चीज़ों को सुनना इम्पोर्टेंट रहता है, कहाँ पास हमने क्या बताया है। तो हमने पांच अंतर बताए हैं दोस्तों, इनमें से आपको क्या करना है कि पूरे के पूरे याद करना है, क्योंकि अगर तीन नंबर का आता है तो चार अंतर लिखिएगा और यदि पाँच ये चार नंबर का आता है तो पांच अंतर लिखिएगा। तो क्या करना है कि चलते हैं वीडियो की ओर। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर दीजिएगा ताकि समय समय पर आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो क्या है, इधर सदिश राशि है और इधर अदिश राशि है। तो क्या है यहाँ पास दोस्तों, एक सदिश राशि वह राशि है जिसमें मात्र परिमाण होता है दोस्तों। तो सदिश राशि में दोस्तों मात्र परिमाण होता है दोस्तों। ठीक, एक सदिश राशि वह राशि है जिसमें मात्र परिमाण होता है, जबकि दोस्तों अदिश राशि, एक अदिश राशि वह राशि है जिसमें परिमाण तथा दिशाएं दोनों होती हैं दोस्तों। तो अदिश राशि में परिमाण और दिशाएं दोनों होती हैं, जबकि सदिश राशि में मात्र परिमाण बस होता है दोस्तों। ठीक, अब आगे दूसरा अंतर है, ये परिमाण बदलने पर बदल जाती हैं दोस्तों। यदि सदिश राशियों का दोस्तों परिमाण बदला जाए दोस्तों, परिमाण में चेंजेस किया जाए तो इसमें ये सदिश राशि भी चेंज हो जाएगी। जबकि अदिश राशि में क्या होता है दोस्तों, ये परिमाण या दिशा या दोनों बदलने पर, या कि हम परिमाण बदलें या कि हम दिशा बदलें या कि हम परिमाण या दिशा दोनों को बदलें, तो बदलने पर बदल जाता है दोस्तों। बदलने पर क्या होता है, बदल जाता है। ये भी क्या होता है, बदल जाता है। ठीक, अगला देखते हैं, अगला क्या है, तीसरा नंबर, सदिश राशियों को गणित के नियमों नियमों हल नहीं किया जा सकता है दोस्तों। जो सदिश राशियां हैं दोस्तों उनको गणित के नियमों द्वारा हल नहीं किया जा सकता है, यानी जोड़ा घटाया गुणा भाग नहीं किया जा सकता है। जबकि अदिश राशि में इन, इन, इन्हें गणित के नियमों से हल किया जा सकता है, यानी जोड़ना घटाना गुणा भाग किया जा सकता है इसमें, किसमें, अदिश राशियों में। ठीक दोस्तों, और इसके एक, इनके एग्जाम्पल देख लेते हैं कि ये एग्जाम्पल बल, बल हो, हो गया, ये सदिश राशि है, भार, विद्युत क्षेत्र, वेग, ये सब क्या है दोस्तों, सदिश राशि है। जबकि ऊर्जा, शक्ति, ताप, दूरी, ये सब क्या है दोस्तों, अदिश राशि है। ठीक दोस्तों, और एक बात और एक अंतर समझ लीजिए कि सदिश राशियों का सदिश का गुणनफल किया जाए तो सदिश और अदिश दोनों प्राप्त होगा। यदि दो अदिशों, अदिश का गुणन किया जाए तो हमें अदिश राशि ही प्राप्त होगा। ये पांचवा नंबर था दोस्तों, यानी दो सदिशों का गुणनखंड, गुणनखंड हमें सदिश और अदिश प्राप्त होगा, जबकि दो अदिशों का गुणनखंड हमें ओनली अदिश प्राप्त होगा। ये भी आप लिख दीजिए, पांचवा पॉइंट था ये, हमने लिख नहीं पाया था दोस्तों, तो आपको मैं बता दिया, इसको आप लिख लीजिए। और दोस्तों यह क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से तैयार कर लीजिए। ठीक दोस्तों, यह पेपर में आपके आने की बहुत सारी संभावनाएं हैं, बहुत ज़्यादा संभावनाएं हैं। आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। यदि समझ में नहीं आया तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं फिर से इस वीडियो को बनाने की कोशिश करूंगा। ठीक दोस्तों, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों हाँ, आपको बता दें कि हिंदी के वीडियो कई वीडियो डल चुके हैं जो आपके कक्षा के लिए, कक्षा ग्यारहवीं के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उनको आप जाकर के तैयार कर लीजिए। और धीरे धीरे most important question physics, chemistry वगैरह के क्वेश्चन डल रहे हैं जो उनको आपको तैयार करना है, जो आपके पेपर में आने की पूरी संभावना है। तो आप इन सभी को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो पर अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।